सोच कर देखिए, एक सुबह आप बाहर निकल कर देखें कि अब बाहर कोई इंसान ही नहीं बचा है। सभी गाड़ियां, घर, बिल्डिंग्स सब कुछ खाली पड़े हैं। अब दुनिया के सारे ही लोग गए कहाँ? इसी यूनिक कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है हमारी आज की नई कहानी। कहानी की शुरुआत एक फिल्म थिएटर से होती है जो कि आज फुल हाउस था और बहुत सारे लोग मूवी को एंजॉय कर रहे थे। वहीं पीछे से प्रोजेक्शनिस्ट पोल अपने कमरे से सब कुछ हैंडल कर रहा है। दरअसल थिएटर के इस हिस्से में अक्सर कुछ ज्यादा ही अंधेरा होता है, सो पोल को हमेशा अपने सिर से एक हेडलाइट बांध कर रखनी पड़ती है। पोल, जिसे कि अक्सर साइंस फिक्शन बुक्स पढ़ना पसंद है, वो आज भी मूवी को शुरू करने के बाद अपनी बुक को पढ़ने लगता है। इस बुक में पंद्रहवीं शताब्दी की एक रियल लाइफ घटना का जिक्र था। एक आइलैंड पर छोटा सा लोगों का टाउन हुआ करता था, लेकिन एक रात अचानक से सब कहीं मिसिंग हो गई। कभी कोई पता नहीं कर पाया कि इतने सारे लोग अचानक से कहाँ गायब हो गए। अब पोल अपनी बुक छोड़कर प्रोजेक्शन मशीन को चेक करने जाता है कि सब कुछ सही से काम तो कर रहा है, कि तभी अचानक से हर ओर एक बड़ा ब्लैकआउट होता है। हर जगह की लाइट चली गई थी और हर ओर सिर्फ और सिर्फ अंधेरा ही था। हालांकि पोल की हेडलाइट अभी तक काम कर रही थी और वो थिएटर में देखने जाता है कि ये सब हुआ क्या। लेकिन अब जहां कुछ देर पहले सैकड़ों लोगों की भीड़ थी, अब वो हॉल पूरी तरह से खाली पड़ा था। पोल को कुछ भी समझ नहीं आता कि ये सब हुआ क्या, इतने सारे लोग अचानक से कहाँ चले गए। वहीं से भी अजीब बात कि उन सभी के कपड़े और बाकी का सामान तो वहीं पड़ा था, बस उनकी बॉडी नहीं थी। पोल चिल्ला कर देखता है कि यहाँ तो अब सिर्फ एक सिक्योरिटी गार्ड ही बचा था, जिसके की हाथ में एक टॉर्च थी। वो भी पोल की तरह कंफ्यूज था कि अचानक से लाइट आउट होने के बाद हर कोई कहाँ चला गया। अब दोनों एक साथ घूमकर देखने लगते हैं और गार्ड को एक कोने में अंधेरे में कुछ दिखाई दिया था, तो वो अकेला ही आगे उसे देखने जाता है कि अब उसकी टॉर्च भी ब्लिंक करने लगती है। और जब तक पोल उसकी ओर देखता, अब तो वो गार्ड भी गायब हो चुका था। यहाँ भी बस उसके कपड़े और बाकी सामान ही बचा था। वहीं बाकी दुनिया भर में भी हर ओर ऐसा ही हो रहा था। एक हॉस्पिटल में एक नर्स रोजमेरी ऐसे ही हैरान हुए घूम रही थी कि अचानक से उसके हॉस्पिटल से हर कोई कहाँ चला गया। यहाँ वो एक फ्लैशलाइट से देखने लगती है कि सारे ही पेशेंट से लेकर डॉक्टर्स तक हर कोई गायब हो चुका है। हालांकि ऑपरेशन रूम की लाइट अभी तक भी बैकअप जनरेटर से जल रही थी और यहाँ एक पेशेंट भी था, लेकिन अब जनरेटर के बंद होते ही यहाँ की भी लाइट बंद हो जाती है और लाइट के जाते ही अब वो पेशेंट भी गायब हो चुका था। रोजमेरी बुरी तरह से डर जाती है कि उसके आसपास ये सब क्या हो गया। यहाँ अब तक ये तो क्लियर है कि लाइट्स बंद होने के बाद ही लोग मिसिंग होते हैं। पहले पोल इसलिए बच गया क्योंकि उसके सिर पर हेडलाइट जल रही थी। वहीं हॉस्पिटल में रोजमेरी के पास एक फ्लैशलाइट थी, सो वो भी इसीलिए अभी तक सेफ है।
वही अब सुबह होने के बाद हमें एक टीवी रिपोर्टर ल्यूक दिखाया जाता है, जो कि उठने के बाद देखता है कि उसकी गर्लफ्रेंड अभी तक घर वापस नहीं आई। दरअसल वो कल रात ही कैंडल्स जलाकर सो गया था, सो अब इसलिए वो भी मिसिंग होने से बच गया। ल्यूक नोटिस करता है कि अब घर में कहीं भी लाइट नहीं थी, उसका फोन तक डेड हो चुका था। हालांकि वो इन सभी को इग्नोर कर अपने काम पर निकल पड़ता है, लेकिन जैसे ही वो बाहर गली में निकला ही था तो वो बाहर देखकर हैरान रह जाता है कि अब पूरी ही मेन सड़क बिल्कुल खाली पड़ी थी। हर ओर सिर्फ खाली कारें पड़ी थी, लोगों के कपड़े और बाकी सामान पड़ा था, मगर कोई जिंदा इंसान नहीं था। ल्यूक हैरानी में सब कुछ देख ही रहा था कि तभी उसके पीछे एक प्लेन आकर क्रैश हो जाता है। सो ल्यूक घबराकर जल्दी से अपने ऑफिस पहुंचता है, लेकिन यहाँ भी सब कुछ बाहर जैसा ही था। उसे अभी तक भी नहीं पता कि ये सब कुछ अंधेरे की वजह से हो रहा है। हालांकि वो ये तो नोटिस कर लेता है कि इलेक्ट्रिसिटी से लेकर इलेक्ट्रिसिटी से काम करने वाले सभी उपकरण सभी कुछ बंद पड़ चुके हैं। वो अपने गर्लफ्रेंड की फोटो देखता है और उसे ढूंढने निकल पड़ता है। अब इस अजीबोगरीब घटना को घटे बहत्तर घंटे बीत चुके हैं। ल्यूक को पता लग ही गया कि उसे हमेशा लाइट में रहना होगा। और अब जब वो एक कार स्टार्ट करने की कोशिश कर ही रहा था कि बाहर से एक आदमी उसे अंदर आने को कहता है, क्योंकि उसका लाइटर अब खत्म हो रहा था। हालांकि ल्यूक खुद को बचाने के लिए दरवाजा नहीं खोलता और उसकी आंखों के सामने अब अंधेरा होते ही वो आदमी भी गायब हो गया था। अब ल्यूक यहाँ भी बाहर निकलकर कोई दूसरी कार देखने लगता है जो कि वर्किंग कंडीशन में हो और वो यहाँ से निकल सके। हालांकि इसी बीच उसने ये ध्यान नहीं दिया कि एक छोटी सी लड़की भी टॉर्च लेकर उसे देखे जा रही थी, मगर वो ल्यूक के पास नहीं जाती। अब काफी देर ढूंढने के बाद ल्यूक को एक गाड़ी मिल ही जाती है जिसकी हेडलाइट्स अभी तक जल रही थी, लेकिन उसके अंदर बैठने पर यह भी स्टार्ट नहीं होती। ल्यूक भागते हुए और आगे जाता है और फाइनली उसे एक बार मिल ही गया था जिसकी लाइट्स अभी तक जल रही थी। ल्यूक जल्दी से अंदर घुसता है और देखता है कि यहाँ तो उसके अलावा और कोई भी नहीं था। यहाँ भी कई सारे लोगों के कपड़े और बाकी सामान ही पड़ा था। सो अब खुद को शांत करने के लिए थोड़ी ड्रिंक पीकर ल्यूक इस बार के पावर सोर्स को देखने जाता है कि यहाँ भी तक लाइट कैसे है। वो बेसमेंट में जाकर देखता है कि ये बार पिछले तीन दिनों से लगातार एक बैकअप जनरेटर से चल रहा है जो कि ऑयल से काम करता है, इसलिए अभी तक बंद नहीं हुआ। मगर अब इसका भी ऑयल खत्म होने वाला है और इस बार में भी अंधेरा हो ही जाएगा। ल्यूक सब कुछ देख ही रहा था कि पीछे से बारह साल का एक बच्चा जिसका नाम जेम्स है, वो डरते हुए कहता है कि ये बार उसकी फैमिली का है, तो ल्यूक अभी यहाँ से बाहर निकल जाए। अब ल्यूक किसी तरह से जेम्स को भरोसा दिलाता है कि वो उसके लिए कोई खतरा नहीं और वो उसे सब कुछ रिवील करता है जो कुछ भी बाहर दुनिया में चल रहा था। अब जेम्स अपने बारे में बताता है कि तीन दिन पहले जब ये सब शुरू हुआ तब पूरे बार में सिर्फ वो और उसकी माँ ही जिंदा बचे थे, क्योंकि वे गलती से फ्लैश लाइट के पास रह गए और तभी उसकी माँ पास के चर्च में चली गई थी ताकि उनके लिए मदद ला सके, लेकिन वो पिछले तीन दिनों से वापस नहीं लौटी है।
अब ल्यूक कहता है कि वे शायद से वापस भी नहीं आने वाली। वहीं उन्होंने नोटिस भी किया है कि तीन दिन पहले उस घटना के बाद हर एक दिन सूर्य बहुत देर से निकल रहा है और दिन बहुत छोटे होते जा रहे हैं। वहीं अंधेरा होते ही इंसान गायब हो रहे हैं। और जितना ल्यूक को लगता है कि ये कोई एलियन लाइफ पृथ्वी पर आई है जो कि शायद से रोशनी में नहीं रह पाती, और चूंकि पृथ्वी पर उनके खाने लायक कुछ होगा नहीं तो वे इंसानों को ही खा रहे हैं। वहीं वे एलियंस पता नहीं कैसे मगर पृथ्वी को सूर्य से दूर ले जा रहे हैं, यानी कि जल्दी यहाँ का टेम्परेचर तेजी से नीचे गिरने लगेगा और दिन और ज्यादा छोटे होते चले जाएंगे ताकि पृथ्वी ग्रह एलियंस के रहने के अनुरूप हो जाए। अब जेम्स ये सब सुनकर तो डर गया था, हालांकि उसे अभी भी यकीन था कि उसकी माँ चर्च में अब तक जिंदा होगी, लेकिन ल्यूक कहता है कि अगर वे जिंदा ही होती तो वे अब तक वापस आ गई होती और उसे जो जानकारी इन एलियन क्रीचर्स के बारे में पता लगी है वो ये सारी ही जानकारी शिकागो के मेन नासा ऑफिस में जाकर वैज्ञानिकों को बता देगा ताकि वे कुछ न कुछ तो कर ही सके, और जेम्स अगर चाहे तो उसके साथ चल सकता है। अब ल्यूक ने यहाँ से खुद के गले में लाइट्स पहनकर निकलने की तैयारी कर ली थी, लेकिन जेम्स अभी भी नहीं मानता कि तभी वहाँ वही नर्स रोजमेरी आ जाती है जो कि कहानी के शुरू में हॉस्पिटल में थी। वो भी डरते हुए अपने बारे में सब कुछ बताती है और कहती है कि उसके हॉस्पिटल में भी कोई नहीं बच पाया, यहाँ तक कि उसका पति और उसका बेटा भी गायब है। और रोजमेरी ये कहकर परेशान होते हुए फायरिंग करने लगती है। यहाँ ल्यूक और जेम्स उसे किसी तरह से शांत करते हैं और रोजमेरी अब अपने बारे में सब कुछ बताने लगती है कि कैसे जब वो कुछ देर के लिए हॉस्पिटल के बाहर एक ब्रेक लेने गई थी तभी वो बड़ा लाइट आउट हुआ था और उसे अपने आसपास से गाड़ियों के टकराने की आवाजें आने लगी। वो भी तब इसलिए बच गई थी क्योंकि उसके हाथों में लाइटर जल रहा था। तो वो हॉस्पिटल से भागकर अगली सुबह अपने घर पहुंची, लेकिन ना तो यहाँ उसका पति ही था और ना ही उसका छोटा बेटा। और पिछले तीन दिनों से रोजमेरी ऐसे ही भटकती फिर रही है। उसके पास बहुत सी ग्लो स्टिक्स भी थी जिन्हें कि वो अंधेरे में इस्तेमाल करती है। तो वहीं बाहर अब तक पोल भी घिसटते हुए इसी ओर आ रहा था। उसकी लाइट बुझने ही वाली थी कि वो इसके पहले ही एक सोलर पावर से चलने वाले बस स्टेशन के नीचे आकर बेहोश हो जाता है। और बार में जब ल्यूक रोजमेरी से बातें कर ही रहा था तो उन्हें पोल की आवाज आती है। ल्यूक शुरू में कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहता था, मगर जेम्स और रोजमेरी के कहने पर वो बाहर देखने जाता है कि ये आवाज कहाँ से आई। अब उसे बाहर घायल पोल मिल ही जाता है जिसके सिर पर किसी ने वार किया हुआ था। सो ल्यूक किसी तरह से उसे बाहर में वापस लाने लगता है। उसे पता था कि अगर उनके आसपास भी अंधेरा हुआ तो वे दोनों यहीं मारे जाएंगे। और आखिरकार रोजमेरी की मदद से वे पोल को अंदर ले ही आते हैं और उसके घावों को इलाज करने लगते हैं। अब कुछ देर बाद जब पोल को होश आया ही था तो वो भी अपने बारे में बताने लगता है कि कैसे तीन दिन पहले जब वो ब्लैकआउट हुआ तब वो इसलिए बच पाया क्योंकि उसकी हेडलाइट काम कर रही थी, लेकिन जल्दी उसकी भी बैटरी खत्म होने लगी और थोड़ा सा अंधेरा होते ही किसी ने उसके सिर पर वार किया।
यहाँ पोल पहला इंसान था जिसने उन एलियन क्रीचर्स को पास से महसूस किया था और वो बताता है कि वे एलियन क्रीचर्स ह्यूमन इमोशंस तक को महसूस कर लेते हैं। वे उसे बहका रहे थे कि वो अंधेरे में आ जाए, लेकिन ठीक उसी वक्त उसकी हेडलाइट जल गई और वो मरने से बच गया, जहाँ से वो किसी तरह से घायल होने के बावजूद उस बस स्टैंड तक भाग आया था। अब ल्यूक उन क्रीचर्स के बारे में और जानना चाहता था कि वे होते कैसे हैं, और पोल के अनुसार उनकी कोई फिजिकल बॉडी नहीं होती, बल्कि वे अंधेरे के अनुसार खुद को लिक्विड फॉर्म में बदल सकते हैं, इसलिए वे कभी भी रोशनी में नहीं आ पाते। अब चारों ही अपनी जानकारियों को इस्तेमाल कर इन क्रीचर्स के बारे में ज्यादा से ज्यादा जान रहे थे, क्योंकि उसी से वे बच पाएंगे। और वे प्लान बनाते हैं कि वे एक साथ यहाँ से निकलकर शिकागो जाएंगे और वहाँ मौजूद वैज्ञानिकों को अपनी सारी इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे। वहीं उन्हें दिन के निकलते ही तेजी से ट्रेवल करना होगा, क्योंकि हर बीतते दिन के साथ रातें बहुत ज्यादा लंबी होती जा रही हैं। अब वे बातें कर ही रहे थे कि तभी बार की लाइट बंद होने लगती है, क्योंकि बैकअप जनरेटर का फ्यूल खत्म हो रहा था। तो सभी जल्दी से बेसमेंट में जाते हैं, जहाँ की आखिरी बल्ब अभी तक जल रहा था। यहाँ पोल पॉइंट आउट करता है कि उसने इस ब्लैकआउट से पहले एक बुक में एक रियल लाइफ घटना पढ़ी थी, जिसमें कि एक आइलैंड के लोग अचानक से एक ही रात में कहीं गायब हो गए थे और बाहर की दुनिया को ये सब तब पता चला जब अगली सुबह उन्हें सप्लाई देने गया हुआ शिप उस आइलैंड पर पहुंचा और वहां उन्हें सिर्फ लोगों के कपड़े और बाकी सब सामान ही मिले, पर लोग नहीं। अब हैरानी वाली बात कि ये घटना पंद्रहवीं शताब्दी में घटी थी और बाकी दुनिया में यही सब इतनी ज्यादा सालों के बाद शुरू हुआ, यानी कि उस वक्त वे एलियंस पृथ्वी पर पहली बार आए होंगे और उन्होंने पृथ्वी ग्रह का पूरा डेटा लिया और अब इतने सालों बाद वे पूरी पृथ्वी को कंट्रोल करने आए हैं। वहीं इन एलियंस का प्लेनेट हमारी पृथ्वी से काफी ज्यादा दूर होगा, इसलिए उन्हें यहाँ वापस आने में पाँच सौ से ज्यादा साल लग गए। अब पोल गुस्से में था क्योंकि उसे कुछ भी समझ नहीं आता कि वे करे क्या, और वो जनरेटर को मारते हुए खुद को ही घायल कर लेता है। रोजमेरी और ल्यूक उसे ऊपर लाकर पूल टेबल पर लेटा देते हैं और रोजमेरी चूंकि एक नर्स थी तो वो उसका इलाज करने लगती है। वहीं ल्यूक को याद आता है कि उसी रात जब वो अपने ब्रॉडकास्टिंग रूम में ही था तो हर जगह पर वहीं ब्लैकआउट होना शुरू हो गया और तब पहली बार लाइव टीवी पर किसी ने कहा था कि कुछ भी हो जाए सभी को अपने पास एक टॉर्च जरूर से रखनी है। वो ये भी कह रहा था कि वे क्रीचर्स किसी भी शेप में आवाजों से इंसानों को बहकाने की कोशिश करेंगे कि इंसान किसी तरह से अंधेरे में आ जाए, तो सबको सावधान रहना होगा। वहीं अब प्रेजेंट में ल्यूक कहता है कि वे दिन निकलने का इंतजार नहीं कर सकते, उन्हें अभी एक कार का इंतजाम कर यहाँ से शिकागो के लिए निकलना होगा। वैसे भी इस बार की लाइट जल्द ही बंद पड़ जाएगी। ल्यूक को स्ट्राइक भी होता है कि जब वो पोल को लेने बाहर गया था तब उसने बाहर एक वर्किंग ट्रक को देखा था, सो उन्हें पहले ट्रक को यहाँ लाना होगा और फिर वे एक साथ मिलकर यहाँ से निकल जाएंगे।
वे इस जनरेटर का बचा हुआ ऑयल भी ट्रक में डाल देंगे ताकि वे ज्यादा से ज्यादा दूरी तय कर सकें। हालांकि रोजमेरी डरी हुई थी, लेकिन ल्यूक कहता है कि अगर वे यहीं रुके तो वे वैसे भी मारे जाएंगे और वो पोल को यहीं जेम्स के साथ छोड़ रोजमेरी के साथ ल्यूक ट्रक लेने चला जाता है। यहाँ वे दोनों भागते हुए ट्रक को ढूंढ लेते हैं और किसी तरह से धक्का देकर बाहर की ओर लाने लगते हैं ताकि उसमें बाहर से ऑयल डालकर उसे स्टार्ट कर सके। तो वहीं बार में पोल और जेम्स बिल्कुल अकेले थे और पोल के सिर में चोट लगी होने से उसे हेलुसिनेशंस होने लगते हैं। जेम्स उसे जगाने की कोशिश भी कर रहा था और वो उसके लिए पानी लेने जाता है कि तभी जनरेटर की लाइट भी बंद हो जाती है। दूसरी ओर ल्यूक और रोजमेरी धक्का मारकर थक चुके थे। वे एक साथ काफी दूर तक उसे ले आए थे और अब बार में सिर्फ थोड़ी ही दूरी बची थी तो वे कुछ देर आराम करने लगते हैं। इसी दौरान उन्हें अब एक लड़की दिखाई देती है जो कि एक फ्लैशलाइट लिए हुए थी और उन्हें देख रही थी। ये असल में वही लड़की है जो कि शुरू में भी ल्यूक के पीछे ही थी, मगर वो यहीं रह गई। सो अब ल्यूक और रोजमेरी उसे अपने पास बुलाने लगते हैं ताकि उसे बचा सके, लेकिन वो लड़की तो डरकर उनसे दूर भागने लगती है, जहाँ की ल्यूक उसे पकड़ने के चक्कर में नीचे गिर भी गया था और उसे टॉर्च गिरने से वो अंधेरे में जाने वाला था कि आखिरी वक्त पर रोजमेरी ट्रक की लाइट जलाकर उसे बचा ही लेती है। दूसरी ओर बार में पोल खड़ा होकर छोटे जेम्स को ढूंढने लगता है कि लाइट्स बंद होने के बाद वो कहाँ चला गया और उसे तो अब सिर्फ जेम्स के कपड़े और बाकी सामान ही मिलता है, यानी कि वो भी अंधेरे में समा चुका था। पोल इसे दुखी तो था, मगर उसे बेसमेंट के आखिर में एक दरवाजा नजर आता है जिसके दूसरी ओर एक तेज रोशनी वाला टनल खुल चुका था। पोल जल्दी से उसी में जाने लगता है ताकि बच सके, लेकिन अब उस टनल की लाइट्स एक एक कर बंद होने लगी थी और वो भी अंधेरे में समा ही जाता है। यहाँ से रिवील होता है कि पोल तो असल में टेबल पर ही था जब वो ब्लैकआउट हुआ और जो कुछ भी उसने देखा वो सब उसके हेलुसिनेशंस थे। जेम्स अभी तक भी जिंदा है और वो वापिस आकर देखता है कि पोल भी अब तक जा चुका था। जबकि बाहर ल्यूक और रोजमेरी परेशान थे कि वे क्या करें, क्योंकि उनकी बैटरीज और लाइट्स एक एक कर बंद हो रही थी। सो ल्यूक बचे कुचे ऑयल में ही आग लगाने लगता है ताकि वे कुछ रोशनी कर सके, लेकिन रोजमेरी इसके लिए मना कर देती है क्योंकि उसे ऑयल की बहुत जरूरत पड़ेगी और वे पास के ही एक बंद पड़े हॉस्पिटल में घुस जाते हैं ताकि उन्हें यहाँ कुछ काम की चीजें मिल सके। रोजमेरी कहती है कि अगर उन्हें अल्कोहल मिल जाए तो वे उसे भी फ्यूल के रूप में इस्तेमाल कर पाएंगे और वे अलग-अलग होकर हॉस्पिटल की तलाशी लेने लगते हैं कि अब इसी बीच अचानक से रोजमेरी को अपने बेटे मैनी की आवाजें आने लगती है और उसे अपने बेटे का वोकर भी दिखाई दे रहा था। हालांकि ये बिल्कुल खाली पड़ा था और उसने अब तक ध्यान नहीं दिया कि वे क्रीचर्स उसे इल्यूजन्स दिखा रहे थे और उसे रोशनी से दूर ले आए। जब तक ल्यूक वहां तक पहुंच पाता अब रोजमेरी भी जा चुकी थी। ल्यूक अब अकेला ही बचा था, सो वो किसी तरह से ट्रक को धकेलते हुए वापिस से बाहर में आ पहुंचता है। यहाँ भी जेम्स ही बचा था क्योंकि पोल भी मारा गया। सो ल्यूक जेम्स को ट्रक में बैठाकर ट्रक के इंजन को जनरेटर से स्टार्ट कर लेता है और दोनों फाइनली शिकागो के लिए निकल चुके थे।
लेकिन उनकी बुरी किस्मत कि ल्यूक से ट्रक एक जगह पर जा भिड़ता है और जेम्स को सामने ही चर्च दिखाई देता है। ये असल में वही चर्च था जहाँ की उसकी माँ तीन दिन पहले आई थी, तो वो उन्हें ढूंढने अंदर जाने लगता है। यहाँ ल्यूक ट्रक को फिर से स्टार्ट करते हुए चिल्लाता भी है कि जेम्स अंदर ना जाए, मगर जेम्स उसकी एक नहीं सुनता और चर्च के अंदर चला ही जाता है। यहाँ ल्यूक ने ट्रक को फिर से स्टार्ट कर लिया था। वो चाहता तो अकेला ही आसानी से यहाँ से निकल सकता था, मगर वो थोड़ी ही आगे जाकर जेम्स के लिए वापस मुड़ आता है और चर्च के अंदर जेम्स के ऊपर रोशनी कर उसे बचा लेता है। हालांकि जेम्स अभी भी उसके पास आने को तैयार न था। वो कहता है कि उसे अपनी माँ की आवाजें आ रही हैं। अब उसे भी पता नहीं था कि वो सब उसके मन का वहम है जो कि वे एलियन क्रीचर्स पैदा कर रहे थे। ल्यूक जेम्स को बचाने उसके पीछे भी भागता है ताकि उसे वापस ला सके कि अब ट्रक की लाइट्स भी बंद पड़ने से ल्यूक भी आखिरकार मारा ही गया था। अब सिर्फ अकेला जेम्स ही बचा था जो कि चर्च में जल रही कैंडल्स के बीच बैठ जाता है और अब वे कैंडल्स भी एक एक कर खत्म होने लगती है। और अब जब अगली सुबह निकलती है तो जेम्स अभी तक भी बचा हुआ था। कुछ कैंडल्स अभी तक भी जल रही थी जिस कारण वो बच गया। और अब उसके पास वहीं कल रात वाली छोटी लड़की आती है और बताती है कि कैसे वो इस सोलर लाइट के जरिए अब तक बची हुई है। जेम्स उसे बताता है कि उन्हें शिकागो शहर में जाना होगा और जो इन्फॉर्मेशन ल्यूक ने उसे दी थी वो उन्हें आगे बढ़ानी होगी। दोनों बाहर निकलते हैं और एक घोड़े के ऊपर सवार होकर शिकागो के लिए निकल पड़ते हैं। उन्हें पता था कि दिन बहुत ज्यादा छोटे होने वाले हैं और फिर से अंधेरा होने पर वे क्रीचर्स उन्हें खाने की कोशिश करेंगे। इसी थ्रिलिंग एंडिंग के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करते जाएं, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और भी ऐसे ही यूनिक वीडियोस के लिए। Thank you.